इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Allgy Tablet एक संयोजन दवा है जिसका उपयोग एलर्जी के लक्षणों जैसे कि बहती नाक, भरी हुई नाक, छींकने, खुजली, सूजन, आंखों से पानी आना और भीड़ या भरापन के उपचार में किया जाता है। यह वायुमार्ग में सूजन को भी कम करता है और सांस लेने में आसान बनाता है। Allgy Tablet का सेवन भोजन के साथ या उसके बिना एक खुराक और अवधि में किया जाता है, जैसा कि डॉक्टर ने सलाह दी है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिति पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रति कैसी प्रतिक्रिया करते हैं। जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है तब तक आपको यह दवा लेते रहना चाहिए। यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और ख़राब हो सकती है। अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। सबसे आम दुष्प्रभाव मतली, दस्त, उल्टी, मुंह में सूखापन, सिरदर्द, त्वचा पर लाल चकत्ते, फ्लू जैसे लक्षण और थकान हैं। इनमें से अधिकांश अस्थायी हैं और आमतौर पर समय के साथ हल हो जाती हैं। यदि आप इनमें से किसी भी दुष्प्रभाव के बारे में चिंतित हैं तो सीधे अपने चिकित्सक से संपर्क करें। यह दवा चक्कर आना और नींद का कारण हो सकती है, इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता हो। इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्योंकि इससे आपकी नींद खराब हो सकती है। कभी भी स्व दवा का समर्थन न करें या किसी अन्य व्यक्ति को अपनी दवा की सलाह न दें। इस दवा को लेते समय पर्याप्त मात्रा में तरल पदार्थ लेना फायदेमंद होता है। यदि आप गुर्दे की बीमारी से पीड़ित हैं तो इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को सूचित करना महत्वपूर्ण है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।